इस वीडियो को देख के आपको जाना नहीं है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, क्योंकि अभी तो छत डलाई हुई है, फिर वायरिंग भी करेंगे, वॉल कटिंग भी करेंगे, MCB box भी सेट करने वाले हैं, बहुत सारी चीज़ें इस building में मैंने सोच लिया है, सीरीज़ बाय सीरीज़ इस building में बनाने वाले हैं। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी आगे और सारी वीडियो आपको मिलने वाली है। Instagram ID को फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर के फॉलो कर सकते हैं। हमारा एक और चैनल है, वहाँ जाकर के आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपकी इच्छा हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, इसमें मैंने बहुत सारी बातें सिखाई है, बहुत सारे पाइपिंग किस तरह से मैंने अपने नॉलेज के हिसाब से सिखाया है, किस तरह से आप पाइपिंग कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर नक्शा सेटअप किया गया है, एक रूम यहाँ पर पूरा अच्छे तरीके से सेट है, दूसरा रूम भी यहाँ पर है बनाया गया है, तीसरा रूम भी यहाँ पर बना दिया गया है। एक हॉल है, बीच के अंदर हॉल यहाँ पर नज़र आ रहा है, पीछे के साइड में एक गली नज़र आ रही है और यहाँ पर एक चौक है बाहर का और अंडरग्राउंड है यहाँ पर सीढ़ियों के नीचे। ओके, यहाँ पर एक और छोटा सा गली है और ये building का पूरा नक्शा है यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से, इस तरीके से ही वो building बनने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लाइन का पाइपिंग वगैरह करने वाले हैं, तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। Instagram ID को फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर मैंने डिस्क्रिप्शन में बता दिया है वहाँ पर कि कौन सा पाइप मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ। ये जो आप देख रहे हैं पूरा छत अभी खाली है, हमें काम पे यहाँ पर काम मिला है, जैसे कि हम आपको बताने वाले हैं। ये लाइट बॉक्स है और फैन बॉक्स है। सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी आपको फैन बॉक्स और लाइट बॉक्स जितनी भी आपने काउंटिंग की है उस हिसाब से आपको पहले रख देना है कि आपने कितना यहाँ पर फैन बॉक्स रखना है, कितनी लाइटें रखनी है। ओके, इस तरीके से तो यहाँ पर एक एक फैन बॉक्स की सेटअप कर दी गई है। ग्राहक को पूछ के ये वर्क कीजिएगा, क्योंकि ग्राहक कहते हैं कभी कि दो फ़ैन लगाइए या फिर एक फ़ैन ही लगा लीजिए। तो जैसे ग्राहक हमने बताया है ग्राहक ने कि एक फ़ैन यहाँ पर लगाना है, तो हमने एक फ़ैन लगा दिया। ये building देख सकते हैं, इसको हमने बहुत टाइम पहले वर्क किया था, आज ये बिल्कुल फाइनल है, ये देखिए। और जस्ट इसके बगल में, इसके आगे वाले साइड में ये हमें काम दूसरा यहाँ पर मिला है। उस building का हमने काम बिल्कुल फाइनल कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो पाइप है इससे ही हम साइज़ करने वाले हैं फ़ैन बॉक्स की। आप अपने हिसाब से इंची टेप जो होता है, इंची टेप होता है, साइज़ टेप, उससे आप साइज़ कीजिएगा, लेकिन हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से साइज़ करते हैं, हमारी आदत है। ओके, तो यहाँ पर यह हमारे भाई साहब है जो इंची टेप के बगैर भी यहाँ पर सेटअप कर रहे हैं। देख सकते हैं यहाँ पर एक पाइप 10 फीट का है और उसके हिसाब से हम यहाँ बीच का एक सेंटर निकाल रहे हैं। ये बीच का सेंटर निकल गया है। अब साइडों का जो सेंटर होता है इस तरीके से, ये भी हम पाइप के थ्रू ही निकालने वाले हैं। बड़ी छत होती है उसमें इंची टेप से ही निकालना जब पड़ता है, लेकिन यहाँ पर छोटी छत है तो उस हिसाब से हमें निकाल सकते हैं।
तो यहाँ पर ये जो फ़ैन बॉक्स है बिल्कुल अच्छे से सेंटर हो गया है। और ये जो पाइप आप देख सकते हैं, हमने ढाई फीट का, ढाई फीट का यहाँ पर ये पाइप निकाला है और दोनों कॉर्नर को साइज़ कर लेना है और उस हिसाब से इस लाइट को फिट कर देना है। जैसे कि अब दूसरे जगह पे दूसरे कॉर्नर है, दूसरे कॉर्नर को भी उसी पाइप से साइज़ कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर भी हमें इंची टेप की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप अपने हिसाब से, आप अपने दिमाग के अकॉर्डिंग काम करना है, आप अपने हिसाब से जो भी आपको अच्छा लगे, जैसे ही आपको अच्छा लगे। ये मेरा तरीका है गाइस, ये मैं इसी तरीके से ही वर्क करता हूँ काफ़ी जगह पे, और जग जहाँ पर जाता हूँ वहाँ अलग-अलग आइडिया से ही वर्क किया जाता है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर एक और साइज़ हो गया है। अब ये मैं आपको दिखाऊंगा परफेक्ट साइज़ हुआ या नहीं। तो यहाँ पर ये बॉक्स पहले अंदाज रख दिया जाता है और यहाँ पर इसी पाइप के थ्रू दोनों दीवारों का फेस सेंटर ले लिया जाता है। जैसे कि ये देख सकते हैं, एक जाली के सामने वाले हिस्से में ये बॉक्स आ गया, इस जाली के सामने वाले हिस्से में यहाँ पर बॉक्स, इस जाली के सामने वाले हिस्से में सेंटर हो गया ना, ये ऑटोमेटिकली सेंटर हमें बता दे रहा है। अब यहाँ पर पाइप की जो सेटिंग की जाती है वो फ़ैन बॉक्स से होती है। तो एक लाइट का एक फ़ैन बॉक्स के अंदर आपको सेट कर देना है। छोटा सा टुकड़ा कटेगा यहाँ पर, <clears throat> यहाँ पर देख सकते हैं। और इसका अब हम चेक करते हैं जो दूसरी लाइट है उसका हम साइज़ किस तरीके से चेक करेंगे। जैसे कि दो लाइट रखें, यहाँ पर एक ही पाइप से ये देख सकते हैं दोनों लाइटों के ऊपर बराबर पाइप आ रहा है। इसका मतलब हमारा जो सेंटर है वो कंप्लीट अच्छे तरीके से हो चुका है। गाइस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, हमने बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर एक्सप्लेन की है। अगर आप वो चीज़ें मिसिंग कर दोगे तो आपके लिए बहुत गलत हो जाएगा और आप ये काम नहीं कर पाएंगे। एक साइड भी हमने कंप्लीट कर लिया और दूसरा साइड भी, यानी कि यहाँ पर चार पाइप लगाए जा रहे हैं, ये दूसरा साइड भी आपको इसी तरह से चेक कर लेना है दोनों लाइटों का, क्या ये दोनों लाइटें सेंटर पे लगी है। ये देखिए यहाँ पर ओके, यहाँ पर ओके कंडीशन है, दोनों लाइटें बिल्कुल सेंटर में लगा दी गई है। First and second priority, first priority आपको पता है क्या करना है, फैन बॉक्स वगैरह सेंटर पे रखना है। सेकंड प्रायोरिटी आपको पाइप्स वगैरह लगाने हैं बॉक्सेस के अंदर, ताकि जो बॉक्स और पाइप है उनका काम जल्दी से फाइनल हो जाए। तो देख सकते हैं कि यहाँ इस तरीके से मैं लाइट बॉक्स को और फैन बॉक्स को इस तरह से मिला दे रहा हूँ। दूसरा भी इसी तरह से आपको पहले पाइप वगैरह काट करके बहुत आसानी से काम कर सकते हैं। आपको मैं जल्दी का यानी कि टाइम वेस्ट ना हो उस हिसाब से मैंने यहाँ पर वर्क किया है और यहाँ पर बिल्कुल भी ट्रांजिशन नहीं लगाया है गाइस। अगर मैं यहाँ पर ट्रांजिशन लगा देता तो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आता मैं किस तरीके से यहाँ पर वर्क कर रहा हूँ, ये मैं आपको समझा रहा हूँ। ये मेरा रियल वर्क है गाइस।
जैसे कि मैं इसमें डाल रहा हूँ तो इसमें डालने के बाद मुझे याद आया नहीं यहाँ पर अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि आगे मैं और पॉइंट्स देने वाला हूँ। तो यहाँ से इस पाइप को मैं निकाल करके फिर से उसी के अंदर ही डाल दूँगा, क्योंकि ये वेस्ट है, ये वेस्टेज पाइप है वहाँ पर। और ये जो सेंटर है इससे मैं आगे और बहुत कुछ करने वाला हूँ, आगो आगे आपको समझाने वाला हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि चारों पाइप चारों लाइटों के अंदर एक्स्ट्रा एक्सपोर्ट हो चुके हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत अच्छे तरीके से एक रूम के लिए चार लाइट एक फ़ैन बॉक्स लगा दिया गया है। अब दूसरे के अंदर मैं भी आऊँगा गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं ब्लैक टी शर्ट के अंदर ये आपका भाई है, ठीक है। ये कभी काम करते हुए नहीं दिखते हैं क्योंकि कैमरा मैन मैं ही हूँ, मैं ही काम करता हूँ। यहाँ पर जो काम करने वाला है उसी बंदे को मैंने कह दिया कि तुम यहाँ पर वीडियो बनाओ, ओके। तो यहाँ पर पहले आपको तीन पाइप सेट कर देना। देखिए मैं एक आपको पाइप वेस्ट ना हो उस हिसाब से मैं एक आइडिया दे रहा हूँ। यहाँ पर तीन पाइप को अच्छे तरीके से, अगर ये सिमिलर साइज़ के रूम है तब आपको ये काम कर सकते हैं। यहाँ पर ये तीन पाइप मैंने सेट कर दिए। अब यहाँ पर तीन टुकड़े बच चुके हैं। ये भाई साहब हमारे एक टुकड़ा पीस लेके आ रहे हैं, लेकिन मैंने कहा नहीं, मैं इसको ही जोड़ूंगा। यहाँ पर देखिए ये तीनों पाइप को मैंने जोड़ दिया और तीनों पाइप को जोड़ने के बाद वो एक पाइप वापस से बन चुका है। ये देखिए गाइस, अब इस पाइप की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको काटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी, ओके। तो एक पाइप वापस से हमारा बन चुका है और उसी को हमने लाइट वगैरह के अंदर सेटअप कर दिए हैं। अब इसके अंदर एक टुकड़ा बच जाएगा, उस टुकड़े का आप बैंड के अंदर यूज़ ले सकते हैं, यानी बैंड ड्रॉप करते हैं उसके अंदर इस टुकड़े को यूज़ ले सकते हैं लाइक, ठीक है। तो हमने यहाँ पर दो रूम को सिमिलर टाइम पर सेम अच्छा काम कर दिया है। तो जितने भी यहाँ पर रूम है, दो रूम, ये तीसरा रूम भी हमने कर दिया, चौथा रूम सामने की साइड में है। तो लाइक आप बॉक्स और फैन बॉक्स को अच्छे तरीके से पहले पाइप से सेटअप कर लें, नाप चौक पूरा कंप्लीट कर लें। यहाँ पर ये आउटसाइड का एक छज्जा है, <clears throat> आपको साइज कर लेना है कि इन छज्जों के अंदर कितनी लाइटें रखनी है। यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कितने पाइप्स यहाँ पर यूजिंग हुए, कितनी लाइट बॉक्स लगाए गए हैं। तो यहाँ पर भी आपको कुछ उसी तरीके से आपको यहाँ पर पाइप काट के इस तरीके से साइज़ कर लेना है। गाइस ग्राहक की कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आप अच्छा खासा पैसा भी वसूल कर सकते हैं, अच्छा काम करोगे तो अच्छा पैसा आपको यहाँ से मिल सकता है। तो अच्छा काम करिएगा गाइस, ठीक है। काम करने का पूरा एक्सप्लेन होना चाहिए तभी ये काम हाथ में लीजिएगा। ये बाहर का छज्जा है, इसके अंदर हम किस तरह से पाइप का जो लाइट का है साइज़ कैसे करेंगे, वहाँ भी ये पाइप के थ्रू ही साइज़ कर सकते हैं। गाइस ये मेरा अंदाज़ है, ये मैं करता हूँ। गाइस आपको इंची टेप वगैरह से ही काम करना है, ये मेरा अंदाज़ है। और आपका अंदाज़ कैसा होगा ये मुझे पता नहीं है। लाइक अगर आप कुछ काम करते हो तो आपके खुद के माइंड के हिसाब से काम करना है, ऐसा नहीं कि आप वीडियो देख रहे हो वैसे ही आपको ही वर्क करना है, नो, आपको भी अपने अंदाज से ही काम करना है। तो छज्जे का ये देखिए एल टाइप सिस्टम तैयार हुआ है। इसका पाइप कैसे डाला जाता है, अब आप कहेंगे आप ऊपर नीचे बहुत सारे सरिये हैं तो आप इस तरीके से डाल सकते हैं। देखिए सरियों के अंदर काफ़ी ज़्यादा गैप होता है, उसी गैप के अंदर आपको पहले पाइप को अंदर फिट कर देना है। जैसे कि लाइक देख सकते हैं कैसे में फिट कर रहे हैं हम। यहाँ पर पहले एक लाइट में डाल देना है और दूसरा उस लाइट में डाल देना है, ठीक है। इस तरीके से वर्क किया जाता है। ये जो सरिये की जालियाँ होती है गाइस, ये में चोट लग गई थी, यहाँ पर नहीं लगी, कोई दूसरी साइड पे लग गई थी छोटी मोटी, ओके। और यहाँ पर देख सकते हैं कि एल टाइप यहाँ पर सेट हो गया है। अभी डब्बे और पाइप बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट हुआ है। शाम हो गई है और ये तो building आपको पता ही है कैसी है, पूरी तैयार है। यहाँ पर मैंने एक टू वे स्विच की वायरिंग की वीडियो बनाई थी, वो नहीं देखी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक रूम बिल्कुल अच्छे तरीके से हो गया, बीच की गली बिल्कुल अच्छे तरीके से हो गई, यहाँ दूसरा रूम भी अच्छे तरीके से सेटअप हो चुके हैं। गाइस बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से आपको वर्किंग करना है, क्योंकि अच्छा वर्क करोगे तो अच्छी इज्जत पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से हमने फाइनली काम कर लिया है। अगला काम आपको क्या करना है, जैसे कि फर्स्ट प्रायोरिटी आपको डब्बे रखना है, सेकंड प्रायोरिटी आपको पाइप्स वगैरह सेटअप कर लेना है, थर्ड प्रायोरिटी यानी कि आपको लाइन बाय लाइन आपको काम करना है। कोई लोग होते हैं जो एक रूम का पूरा फाइनल करके दूसरे रूम में जाते हैं, लेकिन मेरी आदत क्या है, मैं पहले एक रूम के अंदर डब्बे वगैरह लगा करके और खाली ऊपर के पाइप सेट करके दूसरे कमरे में चला जाता हूँ, ताकि जो बैंड वगैरह जो, जो लाइटों की एक गिनती है वो पूरी कंप्लीट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर अगला दिन हो चुका है और ये बाहर का आउटसाइड हिस्सा है, यहाँ पर देख सकते हैं। अब अगला दिन हो गया है तो अगले दिन मैं आते ही क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर बैंड वाला वर्क कर रहा हूँ। किस तरह से बैंड ड्रॉप किया जाता है, पहले हम एक पाइप का साइज़ कर लेंगे। पहले आपको यहाँ पर सारा बीम देख लेना है कि कितने गहराई में है, एक साइज़ के पूरे चेक कर लेने हैं। फिर उसी सिमिलर साइज़ के यहाँ पर बैंड लगा करके आपको एक बैंड तैयार कर लेना है। अब ऐसा ही बहुत सारे बैंड आपको तैयार कर लेना है। इससे पहले आपको पहले साइज़ कर लेना है, क्या ये बैंड अच्छा बना है या नहीं। तो ये ऊपर रहना चाहिए थोड़ा, क्योंकि नीचे से खड्डा होगा तब ये अंदर घुस जाएगा।
ये सुबह का टाइम है और सामने का जो लुक building आप देख सकते हैं, पहले क्या थी, अब देखिए लाइक क्या बन चुकी है। अब इसको भी हम इसी तरह से बना देंगे, ठीक है, इस building को भी। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि एक सरिया और एक हथौड़ी, यहाँ पर सरिया या छिन्नी कोई भी चीज़ का यूज़ ले सकते हैं। इस तरह से ईंट को अंदर से तोड़ देना है, लाइक आधी ईंट को यहाँ पर एक से दो इंची, दो इंची से ढाई इंची के आसपास आपको इसको तोड़ देना है, ताकि इसके अंदर बैंड जो है अच्छे तरह से महा जाए, लगा जाए, समा जाए। ओके, अलग-अलग भाषा का यूज़ करना पड़ता है कभी कभार। तो यहाँ पर सरियों के बिल्कुल फेज में आना चाहिए, फंटे के बिल्कुल सेंटर में ये पाइप होना चाहिए, टेढ़ा बिल्कुल भी नहीं रखना है। आगे आगे देखिए किस तरह से, ये देखिए सरियों के बिल्कुल फेज में होना चाहिए। और यहाँ पर एक रूम है और एक रूम के अंदर लाइक चार बैंड लगाए जाते हैं। अब चार क्यों लगाते हैं लोग? क्योंकि हो सकता है एक बैंड ख़राब हो जाए तो बाकी के बैकअप में काम आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कैसे, किस तरह से। पहले यहाँ पर जितने भी बैंड उतारने हैं वहाँ सारी जगह पे खड्डे कर लेने हैं और यहाँ पर बैंड को जहाँ जहाँ रखना है वहाँ सेटअप कर लीजिए। दरवाजे के फेज़ में जित और नीचे से पहले आपको चेक कर लेना है कि कहाँ कहाँ पर बैंड उतरेगा, ठीक है। और यहाँ पर बैंड ड्रॉप कैसे होगा, यहाँ पर चारों बैंड को मैंने यहाँ पर रख दिया है। आपके भाई ने किस तरह से वीडियो बनाई है पता नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से मैंने चारों बैंड को रख दिया है। नीचे से आपको पूरा चेक कर लेना है कि विंडो कहाँ पर लगाई गई है, दरवाज़ा कहाँ पर है। पहले से आपको प्लानिंग करनी होगी, नहीं तो अच्छे से वर्क नहीं होगा और ज़्यादा वायरिंग लग जाएगी। ज़्यादा वायरिंग भी नहीं लगनी चाहिए, उस हिसाब से आपको पाइप सेट करना है। कम से कम वायरिंग ग्राहक के लगे नुकसान भी बहुत कम हो, ठीक है। तो यहाँ पर एक बैंड कैसे सेट हो रहा है, ये अभी देख रहे हो बैंड ये ऊपर की साइड में, सरिये के ऊपर साइड में है, तो इसको अंदर की साइड में लगाना है। गाइस दो कॉर्नर में जो सरिया बांधा जाता है वो ऊपर और नीचे हाफ हिस्से में बीच में जो गैप होता है वो डेढ़ इंच से दो इंच के आसपास होता है, तीन इंच ढाई इंच से, ठीक है। तो यहाँ पर बैंड अच्छे तरीके से फिट करना है। अगर ये फिट ना हो तो आप इनकी चाबी का यूज़ ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पर फिट हो चुका है। और आगे उस चाबी का क्या काम होता है, सरियों वाली जो चाबी होती है उसके बारे में भी मैं आगे बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा गाइस। इस तरीके से आपको बैंड सेट कर लेना है और बिल्कुल भी पीछे नहीं जाना चाहिए बैंड। पीछे अगर बैंड चला गया तो नीचे से जो पाइप है वो टेढ़ा हो जाएगा और आप बिल्कुल भी अच्छे से वर्क नहीं कर पाएंगे। जब झिर्री या वॉल कटिंग होगी उस समय बिल्कुल भी आप काम नहीं कर पाएंगे अच्छे से। यहाँ पर इस लाइट बॉक्स के अंदर हमने ये बैंड उतारा है, ये ड्रॉप किया है। ये क्यों किया है ये सारा डिटेल हम आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा।
एक और बैंड ड्रॉप करना है, वो हमें फ़ैन बॉक्स से करना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी वायरिंग आने वाली है दरवाजे के फेज़ में यह बैंड है, ठीक है। यहाँ पर आपको बिल्कुल भी इस तरह से टेढ़ा नहीं रखना है। अगर आप रखते हो तो नीचे से बिल्कुल अच्छे से आप वायरिंग नहीं कर पाएंगे, स्प्रिंग वगैरह अटक जाएगी। तो एकदम सीधा आपको दीवार के फेस में रख लेना है। इसे साइज़ करके आप दोनों सरियों के बीच में डालना है, जैसे नीचे वाले सरिये से ऊपर, ऊपर वाले सरिये से नीचे आपको बीच वाले हिस्से में लगा देना है पाइप को, ठीक है। इसे आप ग्लू से भी चिपका सकते हैं बैंड को, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपका बैंड यहाँ पर टाइट है तो आप अच्छे से, ज़रूरत नहीं है आपको टेप वगैरह लगाने की, और बैंड अगर ढीला है तो आपको लगाने की ज़रूरत पड़ सकती है। एक हमने पाइप लगा दिया, दूसरा बैंड भी हम कुछ उसी तरीके से सिमिलर टाइम पे सिमिलर चीज़ कर सकते हैं। ये भी हम फ़ैन बॉक्स से लेके आ रहे हैं, ठीक है। फ़ैन बॉक्स की जो जगह है धीरे धीरे बंद हो जा रही है और ये बंद होने के बाद आगे हमें वर्क अच्छे से नहीं मिलने वाला। आगे वीडियो देखते जाएं क्या होने वाला है। यहाँ पर भी हमने एक और पाइप को यहाँ पर बंद कर दिया इस तरीके से। यहाँ पर फ़ैन बॉक्स के अंदर एक और बैंड हमने अटैचमेंट दे दिया है। ये एक और बैंड बच गया है, इसको भी हम कुछ उसी तरीके से सेटअप करने वाले हैं सामने वाले फ़ैन बॉक्स से। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, तीन वायर इसके अंदर तो आने वाले हैं। वैसे ही हमें एक आइडिया आया, हमारे से यहाँ पर एक भूल हुई, मुझे कुछ यहाँ पर याद आया कि नहीं, यहाँ पर बिल्कुल भी ये फ़ैन बॉक्स के अंदर नहीं जमने वाला है, क्योंकि यहाँ पर मुझे एक और वर्क याद आ गया था। क्योंकि आप काम करोगे वहाँ पर कुछ ना कुछ याद आता ही रहता है। तो यहाँ पर कुछ आइडिया लगाया मैंने, इस पाइप को वापस से निकाला और मैं क्या कर रहा हूँ, इसे लाइट बॉक्स के अंदर से दे रहा हूँ। ये क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि फ़ैन बॉक्स का जो एक पाइप है, पाइप का होल है, वो मुझे कहीं और काम लेना है। तो वो मैं आपको बताऊंगा कहाँ पर मुझे वो काम लेना है और वो इम्पोर्टेंट चीज़ है जहाँ पर मुझे ये काम में लेना है। इसलिए मैंने ये लाइट बॉक्स का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर बैंड ड्रॉप कर दिया है। इस तरीके से आपके दिमाग में आप जब काम करते हैं तो धीरे-धीरे माइंड में आता ही रहता है कि नीचे और क्या काम होगा, क्या कुछ कहाँ पर किस तरीके से सेटअप होगा। उस हिसाब से आपके जब छत होगा, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ छत में पाइप लगाना ही होता है। यहाँ से ही पूरी शुरुआत होती है हमारी इलेक्ट्रिसिटी की, इलेक्ट्रिक सिस्टम्स की, ठीक है। जब नीचे वर्क करेंगे तो ऊपर से ही आपको काम करना होता है, वायरिंग इस तरह से सेटअप करनी होती है।
गाइस ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी कि हम लाइट बॉक्स से भी बैंड ड्रॉप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप लाइट बॉक्स से बैंड ड्रॉप नहीं कर सकते। ये देखिए गाइस, यहाँ पर दूसरा ये एक रूम का बिल्कुल अच्छे तरीके से यहाँ पर फाइनल हो चुका है, बैंड वगैरह सब ड्रॉप हो चुके हैं। ये बॉक्स से यहाँ पर ड्रॉप हो चुका है और यहाँ पर इस फैन बॉक्स से ड्रॉप हो चुका है और यहाँ उस साइड में भी फैन बॉक्स से ड्रॉप है और यहाँ पर ये लाइट बॉक्स से ड्रॉप है, ठीक है। और यहाँ पर आगे एक और लाइट गली के अंदर आपने नक्शा भी देखा होगा, इस गली वगैरह का पूरा नक्शा देखा होगा आपने। यहाँ पर मैंने दोनों रूम के इसी तरह से ये देखिए, एक यहाँ पर फैन बॉक्स है, ये लाइट बॉक्स है, सामने फैन बॉक्स है और उस साइड में लाइट बॉक्स है, क्योंकि यहाँ पर बहुत अभी फैन बॉक्स के अंदर जो पाइप है वो बाकी है, काम आएंगे। यहाँ पर भी चार मैंने किचन के अंदर चार बैंड ड्रॉप उतार दिए हैं और आगे एक और रूम है। बेसिकली बिल्कुल सेम वर्क करना है आपको। यहाँ पर भी मैंने बिल्कुल उसी तरीके से गाइस साइज़ के हिसाब से ही काम होता है, जितना बड़ा रूम होगा उस हिसाब से बैंड ड्रॉप किया जाएगा, उस हिसाब से लाइनें बिछाई जाएगी। ये पंद्रह बाई पंद्रह, सोलह बाई सत्रह इस तरीके के रूम हैं, तो उस हिसाब से हमने यहाँ पर पाइप्स वगैरह सेटअप किए हैं। उसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पर कितने पाइप लगाए हैं ये सारा डिटेल आपको बताने वाले हैं लास्ट में। तो ये हॉल है, हॉल के अंदर हम देख सकते हैं यहाँ पर भी चार बैंड उतारे हैं, यहाँ इस तरीके से चार बैंड ड्रॉप किए हैं फैन बॉक्स के ज़रिए। तो आपको दिखाते हैं किस तरीके से जब दिखाई देंगे ये जो बैंड है, ये देखिए यहाँ पर ड्रॉपिंग जो है वो इस तरीके से दिखाई देगी। जो मैंने एक पाइप को खाली छोड़ा था वो किस काम आएगा, एक रूम को दूसरे रूम से मिलाने के लिए। जी हाँ दोस्तों, ये इमरजेंसी सिस्टम्स होते हैं, जैसे रेलवेज़ के अंदर एक सिस्टम होता है, जब गाड़ी क्रॉस होती है तो दूसरी पटरी के ऊपर गाड़ी खड़ी होकर के वो जो सामने गाड़ी आती है साइड में से चली जाती है। कुछ उसी तरीके से हमें भी यहाँ पर वर्क करना होता है। जब हमारा मेन MCB box से जो लाइन है वो क्रॉसिंग फॉल्ट हो जाती है, ख़राब हो जाती है या ब्लॉक हो जाती है, तो हम इस पाइप से एक रूम से दूसरे रूम में हम पाइप मिला रहे हैं। इस तरीके से देखिए, ये देखिए, ये फैन बॉक्स के अंदर हमने उस रूम से यहाँ पर मिला दिया, जैसे कि हम आपको आगे दिखाते हैं। ये इस वजह से मिलाया जाता है जब कहीं फॉल्ट या फैन बॉक्स वगैरह कहीं पे ख़राब हो जाए या लाइन वगैरह चौक हो जाए, तो यहाँ से हम इंटर वायरिंग कर सकते हैं, एक रूम से दूसरे रूम के अंदर हम वायरिंग ले जा सकते हैं। तो आपको सभी को इस तरह से मिला देना है। आपको पाइप भले ही पाइप एक्स्ट्रा लग जाए, लेकिन आपको इस तरह से मिला देना है, नहीं तो आपको बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये देखिए, एक रूम से दूसरे रूम में मैंने पाइप को ड्रॉप मिला दिया है। यहाँ पर सभी पाइप करने के बाद आपको इस तरीके का लोहे का वायर बांध देना है, जो कि आपको कौन देगा, ये सरिये वाले ही देते हैं काट के। ओके, तो आपको बहुत अच्छी तरीके से डबल डबल वायरिंग बांध देनी है।
और पाइप को अच्छे से बांध कर देना है, क्योंकि यहाँ पर सभी लोगों के जो पैर हैं वो रखे जाएंगे। हैवी पाइप यहाँ पर है, लेकिन पाइप तो टूटेगा नहीं, लेकिन पाइप निकल तो सकता है, टूट नहीं सकता, निकल सकता है, ठीक है। तो इस हिसाब से पूरा ध्यान में रखते हुए आपको सभी पाइपों को अच्छे से जकड़ देना है वायर की मदद से, ताकि फैन बॉक्स हिले नहीं, लाइट बॉक्स हिले नहीं। बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको यहाँ पर टाइट कर देने हैं, ताकि ये जो लाइट के अंदर, ये जो फैन बॉक्स के अंदर से पाइप जो है वो निकले नहीं, ठीक है। ये आपको बिल्कुल अच्छे से ख्याल रख लेना है। मैं बिना ट्रांजेक्शन के आपको ये वीडियो दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये मेरा रियल वर्क है, ये ओरिजिनल और रियल वर्क है। अगर मैं कट करके ट्रिम करके आपको दिखाता तो शायद आपको बहुत कम समझ में आता और आप बिल्कुल अच्छे मतलब एक्सप्लेन नहीं कर सकते। वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि मैं अपना रियल एक्सपीरियंस दिखा रहा हूँ यहाँ पर किस तरह से मैं वर्क कर रहा हूँ। कुछ गलतियाँ लगे तो बता देना, लेकिन मेरी आदत है मैं ऐसे ही काम करता हूँ। और जितने भी मैंने साइडें फाइनल की है, कभी भी पाइप वगैरह ब्लॉकेज नहीं हुआ है मेरे वर्क में, ठीक है। तो ये देखिए, आप MCB box के लिए एक लाइन आपको लंबी ले जानी है, जैसे कि एक रूम का एक यहाँ पर पाइप देख सकते हैं, ये रहा, ये रहा MCB box. यहाँ पर हम सेटअप करेंगे MCB box, और एक लाइन एक रूम से आ गई, और दूसरा ये हॉल के लिए अलग से एक MCB box, MCB setup किए जाएगी एक लाइन के लिए। और यहाँ पर एक और तीसरा पाइप है, ये हम इस रूम के लिए तैयार कर दिए हैं। आप बीच में आप बैंड भी लगा सकते हैं, अंदर के साइड में ये बैंड देख रहे हैं, ये आपको तीसरे रूम यहाँ के यहाँ से रूम से एक रूम को दूसरे रूम से मैंने ये इस तरीके से मिलाया, दूसरे रूम को मैंने किचन के अंदर इस तरह से मैच किया फैन बॉक्स में, और यहाँ से मैंने तीसरे रूम के अंदर, दूसरे रूम, तीसरे रूम के अंदर मैंने इस रूम के अंदर मिक्स कर दिया है ये पाइप। और यहाँ से लाइक देख सकते हैं, यहाँ से मैंने चौथे रूम के अंदर पाइप मिक्स कर दिया है। गाइस मिक्स करना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ से लाइट बॉक्स के अंदर जा रहा है और ये सीधा MCB box के अंदर जा रहा है। इस तरीके से गाइस बहुत अच्छे तरीके से आपको वर्क करना है। जितनी भी लाइनें हैं, जितने भी रूम्स हैं, जितने भी हॉल्स, सबको मिक्स कर देना है। कल को फॉल्ट हो तो आप दूसरे पाइप से भी डाल सकते हैं। इस तरीके से आपको बॉक्स भी फिट करना है ताकि एक्स्ट्रा आप पाइप लगा के, ताकि ये मुड़े नहीं, बॉक्स बिल्कुल भी मुड़ ना जाए। और ये जो वायरिंग है बहुत अच्छे से टाइट हो चुकी है, ये देखिए बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है, हिल डुल नहीं रहा है बिल्कुल भी ये पाइप और बैंड, ये बॉक्स।
यहाँ से आपको छज्जे के अंदर लाइन देनी है। इस तरीके से देखिए ये लाइन हमने छज्जे के अंदर फ़ैन बॉक्स से दे दिया है। इसकी लाइन स्विच बोर्ड के अंदर जाएगी तो यहाँ फ़ैन बॉक्स के अंदर आकर के लाइनें स्विच बोर्ड के अंदर जाएगी। आप कमेंट्स करिए, मैं आपको आपको झरी वगैरह की भी वीडियो बना के दिखाऊंगा किस तरीके से मैंने किया है। यहाँ पर ये देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से वर्क हो गया है। लाइक देख सकते हैं कि अब यहाँ पर छत ढलाई का जो काम है वो हो रहा है। तो छत ढलाई का काम ये जो मशीनें सेट करते हैं गाइस, आपको वहाँ पर रहना होता है। इससे पहले आपको यहाँ पर ठप्पे वगैरह लगा लेने हैं ज़मीन में, यानी कि फ़ैन बॉक्स के और लाइट बॉक्स के ठप्पे पहले से ही आपको कटिंग कर लेने हैं, बहुत अच्छे तरीके से कटिंग कर लेने हैं। ये लाइट बॉक्स के ठप्पे हैं, फ़ैन बॉक्स के थोड़े बड़े ठप्पे होंगे, इसको गत्ते भी बोलते हैं, पता नहीं अलग-अलग भाषा के हिसाब से शायद आपको मेरी भाषा समझ में आती होगी या नहीं आती होगी, लेकिन यहाँ पर ये जो ठप्पे हैं, गत्ते हैं, इसको बड़ा साइज़ भी कट कर लेना है फ़ैन बॉक्स के लिए। इस तरीके से ये देखिए एक छोटा है और ये एक बड़ा है फ़ैन बॉक्स का। तो यहाँ पर ये जो लाइनें सेट कर रहे हैं गाइस, इनको हमें समझाना पड़ता है, पाइप का ध्यान रखना, ये करना वो करना। ये मेरी रियल आवाज़ आप सुनिए,
पाइप का ध्यान रखना।
ये मेरा रियल एक्सपीरियंस है, रियल आवाज़ है जो कि आप सुना है अभी आपने। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रेलवेज़ की पटरी जैसे सिस्टम्स सेट करते हैं, पहले ये नहीं था। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हम सरिये को उठाएंगे, पहले इस तरह से सरिये को उठाना है, फिर आपको लाइट बॉक्स के नीचे ठप्पा रख देना है, ताकि इससे क्या होगा, मसाला भी अंदर नहीं जाएगा और नीचे से हमें पता भी चल जाएगा कि यहाँ पर हमने लाइट बॉक्स रखी थी, इससे ये पता चलता है। यहाँ पर फैन बॉक्स वगैरह सब पता चलता है। इसके नीचे जैसे सरिया है, सरिये को उठा करके आपको इस तरह से लाइट के नीचे एक ठप्पा रख देना है, गत्ते रख देने हैं, डबल या तिबल इस तरह से रख देने हैं ताकि नीचे अच्छे से नज़र आ जाए और हमें पता चल जाए। ये फ़ैन बॉक्स है, फ़ैन बॉक्स में भी आपको बेसिकली उसी तरीके से काम करना है जैसे कि लाइट बॉक्स में आपने रखा था। तो मैंने इस तरह से ये उठाया और इस तरीके से हमारे भाई साहब जो हैं वो डाल रहे हैं इस गत्ते को, ठप्पे को, ठीक है। ये मार्केट में कहीं पे भी मिल जाएंगे, वैसा कोई दिक्कत कोई इशू वाली बात नहीं है यहाँ पर। तो ये देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर डाल दिया गया है, सरिये को छोड़ दिया गया है, बहुत अच्छे तरह पाइप सेटअप हो चुका है। यहाँ पर पैर रखने से ये पाइप दब रहा है, तो इसका वर्क कैसे होगा, इसे सही कैसे करें, क्योंकि ये टूट सकता है, मुड़ सकता है। तो सरिये वालों के यहाँ पर एक चाबी ले लेनी है और इस तरीके से सरिये को मोड़ सकते हैं आप, कोई टेंशन नहीं है। मोड़ने के बाद देख सकते हैं गाइस यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से बिल्कुल, और जहाँ पर भी पैर रख के आपको चेक कर लेने हैं, हर जगह पर चेक कर लेने हैं कि कहाँ कहाँ पर बैंड दब रहा है, पाइप दब रहा है, उस हिसाब से आप चाबी से सीधा कर सकते हैं। अब यहाँ पर छत ढलाई का जो काम है वो शुरू हो चुका है। हमें यहाँ पर शाम तक, जब तक छत ढलाई ना हो तब तक आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, आप या फिर आप अपने आदमी को यहाँ पर रख देना है, क्योंकि हम तो यहाँ पर ठेके लेते हैं तो हम भी यहाँ पर खड़े हो जाते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं है। हमारे कोई वर्कर्स वगैरह नहीं है, हम खुद ही वर्कर्स हैं, खुद ही ठेकेदार, सब कुछ खुद ही हैं। ओके, तो ऐसा नहीं है। यहाँ पर ये लाइट बॉक्स बिल्कुल फाइनल है। गाइस यहाँ पर पाइप की जो यूजिंग है वो लगभग यहाँ पर हुई साठ पाइप यहाँ पर कंफर्म लग चुके हैं, सिक्सटी पाइप। ओके, यहाँ पर साठ पाइप लग चुके हैं। इसकी ब्रांड आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम आईडी के अंदर, आधी से ज़्यादा यहाँ पर छत बिल्कुल फाइनल हो चुकी है। और यहाँ पर इंस्टाग्राम के अंदर आप देख सकते हैं कौन सी कंपनी का ये मैंने पाइप लगाया है, बहुत अच्छा पाइप है। ओके, यहाँ पर किसी ने कहा था पाइप के ऊपर पाइप बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए। ये देखिए पाइप के ऊपर पाइप आप क्यों नहीं लगा सकते, कोई गलती थोड़ी, कोई ख़राबी थोड़ी है। पाइप के ऊपर पाइप आप यहाँ पर रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। मैंने तो बहुत सारे इस तरह से रखे हैं। ओके, यहाँ पर पूरी छत फाइनल हो चुकी है। अब यहाँ से हम पैसा निकल के ले जाएंगे। ओके, यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से।
साठ पाइप यहाँ पर सिक्सटी पाइप यहाँ पर सेटअप कर चुके हैं। सात फैन बॉक्स लग चुके हैं, आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी लगा सकते हैं ग्राहक के हिसाब से। थर्टी नाइन लाइट बॉक्स लग चुके हैं और ज़्यादा भी लग सकते थे, ग्राहक के हिसाब से यहाँ पर सेटअप हुआ है। और बैंड ट्वेंटी फाइव यानी कि पच्चीस बैंड यहाँ पर इंस्टॉलेशन किया गया है, दो टेप का यूजिंग किया गया है। ओके गाइस, चलिए दोस्तों, बाय बाय।